नमस्कार, आप सभी का स्वागत है the level ten में और आज हम 3 जुलाई 2020 के current affairs डिस्कस करेंगे। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और प्रेस द बेल आइकन और वीडियो को अंत तक जरूर देखें। हमारा पहला प्रश्न है, किस मंत्रालय ने ड्रग डिस्कवरी हैकाथॉन लॉन्च किया है? इसका सही आंसर है option D, both A and B, मतलब ministry for human resource development and ministry for health and family welfare, दोनों मिनिस्ट्री ने मिलकर इस ड्रग डिस्कवरी हैकाथॉन को लॉन्च किया है। आइए इसके बारे में जानते हैं, जो कि एक इनिशिएटिव है M H R D, A I C T E और सी एस I R का। इसके अंदर क्या होगा, जितनी भी ड्रग डिस्कवरी प्रोसेस है, मेडिसिन बनाने की जितनी भी प्रोसेस है, उन सभी को सपोर्ट किया जाएगा। हैकाथॉन जो है वह पार्टिसिपेंट्स के लिए ओपन है और फ्रॉम अक्रॉस द ग्लोब, पूरे वर्ल्ड के लिए, ताकि इंटरनेशनल टैलेंट को अट्रैक्ट किया जा सके। अगला क्वेश्चन, हाल ही में आषाढ़ी एकादशी का त्यौहार खबरों में है, यह किस राज्य में मनाया जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी महाराष्ट्र। आषाढ़ी एकादशी जो कि बहुत ही ज़्यादा सिग्निफिकेंट फेस्टिवल है महाराष्ट्र में, जो कि मनाया जाता है महाराष्ट्र में। और यहाँ पे एक वर्ड है वारकरी। वारकरी होते हैं कि जो लॉर्ड विट्ठल है, लॉर्ड विट्ठल भगवान विष्णु का ही एक रूप है, उनके जो भक्त होते हैं उन्हें यहाँ पर वारकरीज कहते हैं। और आइए इसके बारे में थोड़ा जानते हैं, क्योंकि इस मंदिर पर बहुत दूर से लोग आषाढ़ी एकादशी पर मंदिर में आते हैं दर्शन करने के लिए। और यह जो मन, मन, मंदिर है, सॉरी जो टेम्पल है, वह सोलापुर, महाराष्ट्र के सोलापुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। आषाढ़ी एकादशी के बारे में इसे देवशयनी एकादशी, आषाढ़ी एकादशी बोला जाता है। इसमें भगवान विष्णु और देवी लक्ष्मी की पूजा की जाती है। लोग मतलब उनके लिए प्रेयर्स करते हैं और इस दिन कई सारे लोग व्रत भी रखते हैं, मतलब फास्ट भी रखते हैं। और इस दिन लॉर्ड विष्णु का ही एक रूप विट्ठल जो है उनकी पूजा की जाती है। और अभी यह न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि कोविड नाइन्टीन महामारी की वजह से महाराष्ट्र सरकार ने इस साल की वार्षिक वारी तीर्थ यात्रा को रद्द कर दिया है। अगला क्वेश्चन, किस संस्थान ने प्रोग्रामिंग और डेटा साइंस में दुनिया की पहली ऑनलाइन बीएससी डिग्री तैयार की है? इसका सही आंसर है option B IIT Madras. Union HRD minister ने लॉन्च की है वर्ल्ड की पहली ऑनलाइन बीएससी डिग्री, जो कि किसमें होगी, प्रोग्रामिंग एंड डेटा साइंस में। और जो किसके द्वारा ऑफर की जा रही है, यह जो मतलब ये जो बीएससी डिग्री है वह आईआईटी मद्रास के द्वारा ऑफर की जा रही है और जितना भी कोर्स है वह इन्हीं के द्वारा प्रिपेयर किया गया है। और जो आईआईटी मद्रास जो है वो एनआईआरएफ की जो रैंकिंग है उसमें नंबर वन है।
अगला क्वेश्चन, हाल ही में असम कील बैक खबरों में है, यह क्या है? इसका सही आंसर है यह स्नेक की एक स्पेसीज है, मतलब सांप की, जो कि आप इमेज में भी देख सकते हैं। असम की कील, असम कीलबैक, जिसे एक सौ उनतीस साल बाद अरुणाचल प्रदेश में दोबारा से रिडिस्कवर्ड किया गया है। मतलब यह एक सौ उनतीस साल पहले अठारह सौ इक्यानवे में देखी गई थी और अब यह अरुणाचल प्रदेश में दोबारा से दो हज़ार बीस में देखी गई है। इसके बारे में कुछ जानते हैं। यह एंडेमिक है नॉर्थ ईस्ट इंडिया की, मेनली ये रिकॉर्डेड की गई है असम और अरुणाचल प्रदेश में। ये बहुत ही ज़्यादा जो स्पेसीज है बहुत ज़्यादा छोटी है, सिक्सटी सेंटीमीटर तक लंबी है, ब्राउन विश इसका कलर होता है और ये इसका जो चलने का पैटर्न है वो बेली स्टाइल में होता है। अगला क्वेश्चन, किस बैंक ने किसानों के लिए ई किसान धन ऐप लॉन्च किया है? इसका सही आंसर है option A H D F C bank. अभी हाल ही में H D F C bank ने ई किसान धन ऐप लॉन्च की है पूरे इंडिया में। इसमें क्या होगा, मोबाइल फ़ोन के जरिए जो किसान हैं वह बैंकिंग और एग्रीकल्चर सर्विसेज को एक्सेस कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन, हाल ही में towards a clean energy economy report समाचारों में है, यह निम्नलिखित में से किसके द्वारा जारी की जाती है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए नीति आयोग। नीति आयोग के द्वारा towards a clean energy economy report जो है वह जारी की जाती है। आइए इसके बारे में देखते हैं। नीति आयोग और उसके साथ एक और कंपनी है जिसका नाम है आर एम आई, जिसके बारे में अभी हम देखेंगे आर एम आई के बारे में। इन दोनों ने मिलकर क्लीन एनर्जी इकोनॉमी रिपोर्ट निकाली है। इसमें क्या होगा, इसमें क्लीन एनर्जी की तरफ बढ़ने के लिए बोला गया है कि, कि हम अपने देश को क्लीन एनर्जी की तरफ लेके जाएंगे और उसकी हेल्प से इकोनॉमी को बूस्ट करेंगे। यह इसी के लिए मतलब मेन जो पर्पस है वह इस कोलेब्रेशन का वह यही है। आर एम आई जो कि मेन पर्पस इसका भी यही है कि जो क्लीन एनर्जी के लिए जितने भी प्रोजेक्ट्स होते हैं उनको यह बढ़ावा देती है, जो कि एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन भी है। और अब, अब हम थोड़ा और इसका हेडक्वार्टर जो आर एम आई का है कहाँ पर है, रॉकी माउंटेन इंस्टीट्यूट का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। अब हम थोड़ा सा नीति आयोग के बारे में जानते हैं, जिसके चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर होते हैं जो कि फिलहाल नरेंद्र मोदी हैं। इसके chief executive officer Amitabh Kant है और इसका हेडक्वार्टर भी न्यू दिल्ली में ही है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने एक्सेलरेट विज्ञान योजना की शुरुआत की है? इसका सही आंसर है option A science scientific and engineering research board, option B. Department of science and technology का ये एक, एक इंस्टीट्यूट ही है science and engineering research board, जिसने एक स्कीम निकाली है जिसका नाम है एक्सेलरेट विज्ञान। ये एक सिंगल प्लेटफॉर्म है जो कि क्या करेगा, इसके अंदर रिसर्च को बढ़ावा देना, वर्कशॉप ऑर्गेनाइज कराना, इंटर्नशिप देना, ये सब चीज़ें प्रोवाइड की जाएंगी ताकि क्या होगा, जो भी स्किल्स होंगी उनको बढ़ावा दिया जा सके।
अगला क्वेश्चन, हाल ही में आरबीआई ने एनबीएफसी और एचएफसी के लिए विशेष तरलता योजना के लिए कितने रुपए का परिचालन किया है? मतलब कितने कितने रुपए ऑपरेशनलाइज्ड के लिए स्पेशल लिक्विडिटी स्कीम में दिए हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, तीस हजार crore. Reserve bank of India ने जो एनबीएफसी है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज और HFC housing finance company के लिए स्पेशल लिक्विडिटी स्कीम निकाली है, जिसके तहत उन्होंने तीस हज़ार करोड़ रुपए ऑपरेशनलाइज्ड किए हैं, मतलब दिए हैं। यह इसलिए किया गया है ताकि एनबीएफसी और हाउसिंग फाइनेंस कंपनी की जो लिक्विडिटी है उसे इम्प्रूव करने के लिए ऐसा किया गया है। और कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में प्रधानमंत्री कल्याण योजना समाचारों में है, यह किस मंत्रालय के अंतर्गत आती है? इसका सही आंसर है option D, ministry of finance has launched, मतलब उसके अंदर आती है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना। इसका come under which ministry? Ministry of finance. और आप सभी के लिए एक रिवीजन क्वेश्चन, हाल ही में ऑपरेशन ग्रीन्स योजना में कितने फलों और सब्जियों को जोड़ा गया है? How many fruits and vegetables were added to operation greens scheme recently? और आपसे भी इसका आंसर प्लीज़ कमेंट बॉक्स में दीजिए। और अब हम 2 जुलाई का रिवीजन करते हैं। First question, stars programme is related to improve the quality of school education. बिल्कुल ठीक है, स्टार प्रोग्राम जो है वह रिलेटेड है स्कूल के एजुकेशन की क्वालिटी को इम्प्रूव करना। अगला question, ministry of human resource development has launched सपनों की उड़ान स्कीम। ये बिल्कुल गलत है क्योंकि ministry of food processing of India developed sorry ministry of food processing of India has launch सपनों की उड़ान स्कीम। अगला question, C Rangarajan has been conferred with the first professor P C Mahalanobis award. बिल्कुल सही है, जो फर्स्ट अवार्ड है पीसी महालनोबिस अवार्ड जो है वह 2020 का किसे मिला है? सी रंगराजन को मिला है। और यह पहली बार है क्योंकि यह अवार्ड 2019 में ही स्टार्ट करने की घोषणा की गई थी। अगला question, Gujarat has launched the skill connect forum portal. बिल्कुल गलत है क्योंकि Karnataka has launched the skill collect connect forum portal. और इसी के साथ आज का current affairs यहीं समाप्त होता है। पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.